तो दोस्तों आप सभी को स्वागत करता हूं एक नए वीडियोस में। कल मुझे एक मैसेज आया था, यानी मतलब मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैसेज आया था कि UTR कैसे निकालते हैं, जैसे कि पीएनबी बैंक का UTR कैसे निकालते हैं। एक भाई ने मुझे मैसेज करा था, लेकिन चलिए आपके ही ऊपर एक वीडियो है कि UTR कैसे निकालते हैं। सिंपल सा मैं पहले आपको बात बता देता हूँ कि UTR निकालने से पहले आप बैंक अकाउंट कोई सा भी हो वो मतलब नहीं रखता है। आप जो बैंक से ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो बैंक कोई सा भी यूपीआई में तो लिंक तो करके रखे होंगे ना, जैसे कि PhonePe, गूगल पे, पेटीएम या कोई सा भी थर्ड पार्टी यूपीआई हो उसमें तो लिंक करे होंगे। जैसे कि आप बता रहे हैं कि मेरा bank account PNB bank account है, तो चलिए मान लेता हूँ आप लोगों को, लेकिन कोई सा भी बैंक अकाउंट आप लोगों का यूपीआई आईडी में लिंक होना ही है और होता ही है और आप लोग करके रखते ही हैं। PhonePe से UTR कैसे चेक करेंगे इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप सभी को हम लेके चलेंगे अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे, जहां पे आपको डिटेल में दिखा दूंगा। तो देखिए दोस्तों, मैं अपने फ़ोन को ज़रा रिफ़्रेश कर लेता हूं और यहां से मैं, तो देखिए दोस्तों, मैं फ़ोन का डिस्प्ले रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया है। अब देख सकते हैं मेरा डिस्प्ले रिकॉर्डिंग ऑन हो गया है और यहाँ पे आपको दिखाऊंगा PhonePe के माध्यम से UTR कैसे चेक करें। अब देखिए सिंपल भाषा में बता दूँ तो UTR क्या होता है। UTR बोले तो आप जब PhonePe से किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र करते हैं यानी भेजते हैं तो उसमें आपको एक ट्रांजैक्शन आईडी रहता है और उसके नीचे UTR number रहता है, तो उसको ही बोलते हैं ट्रांजैक्शन आईडी नंबर। तो उन सभी का मतलब भी क्या होता है चलिए आपको दिखाते हैं और विस्तार से बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको कहाँ पे आना है, PhonePe में आ जाना है। अब जिस भी यूपीआई से पेमेंट करें उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि PhonePe से कैसे चेक करेंगे। तो देखिए मैं PhonePe में लॉगिन कर लेता हूँ। अब मेरा PhonePe ओपन हो गया है। अब यहाँ से आपको कैसे देखने को मिलेगा कि आप जो भी ट्रांजैक्शन करें हैं तो उसका ट्रांजैक्शन आईडी या UTR number कैसे चेक करेंगे। तो ये होम पेज है, आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिए। पेमेंट करने का भी मेथड यहाँ पे दिया गया है, लेकिन आपको चेक करना है कि कहाँ पे आप ट्रांजैक्शन आईडी चेक करेंगे। कल के डेट में किसको पैसा भेजा है, उसके पास गया है नहीं गया है। अगर नहीं गया तो फ़ोन करता है आप लोगों को कि मेरे पास पैसा नहीं है, तो उसको कंफर्मेशन के लिए आप लोग UTR number बता सकते हैं। तो देखिए आपको सिंपल सा कुछ भी नहीं करना है। PhonePe में आने के बाद आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलता है, home page, loan, insurance, wealth. तो यहाँ पे देखिए साइड में हिस्ट्री का भी ऑप्शन मिलता है, तो इस पर क्लिक कर देना है जस्ट। अब जैसे क्लिक करेंगे आप जितने सारे भी पेमेंट करे रहेंगे यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप देख लेना है आपका कौन सा हिस्ट्री चेक करना है, जैसे कि ट्रांजैक्शन आईडी या UTR number किसका देखना है। तो यहाँ से चेक करके आप उस पर क्लिक कर देंगे। चलिए मैं फर्स्ट वाले पे ही क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार का यहाँ पे पेज ओपन होगा। जैसे कि फर्स्ट में तो यहाँ पे रिसीव फॉर्म आएगा। अब अब आप भेजे हैं या आप ट्रांसफ़र करें हैं, दोनों आप इसी तरीके से चेक कर सकते हैं। जैसे कि मुझे अमाउंट रिसीव हुआ है, जब रिसीव हो गया है तो यहाँ पे दिखेगा आपको रिसीव।
यहाँ पे भेजे होंगे तो आपको दिखेगा दूसरा अमाउंट मेरे पास आ गया है। तो अब देखिए उसका नाम है, उसका अकाउंट नंबर आया है और उसके नीचे देखिए ट्रांजैक्शन डिटेल ऑप्शन देखने को मिल रहा है आप लोगों को। तो जो ट्रांजैक्शन आईडी है आपको जस्ट उसके नीचे दिखेगा और क्रेडिट जो हुआ, कौन सा बैंक अकाउंट में आपका क्रेडिट हुआ वो बैंक अकाउंट आपको दिखेगा और कुछ नंबर भी दिखेंगे दो तीन, और उसके नीचे जस्ट UTR का नंबर रहता है। ये ट्वेल्व नंबर का UTR number है। और इसी तरीके से आपके भी PhonePe, गूगल पे, पेटीएम आप कहीं से भी चेक करेंगे तो ऐसे ही ट्वेल्व डिजिट का UTR number आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग चेक कर सकते हैं किसी का भी ट्रांजैक्शन आईडी या UTR number. तो जो आपका, जैसे कि मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक भाई ने कमेंट करा था, उनका बैंक अकाउंट था पीएनबी बैंक। तो जस्ट भाई आपको सलाह देना चाहता हूँ, आप कोई सा भी यूपीआई से पेमेंट कर रहे होंगे, आप उसमें पीएनबी बैंक अकाउंट ऐड तो करे होंगे ना, तो आप जस्ट उसी तरीके से वहाँ पे ही क्लिक करके चेक कर सकते हैं। आपका जब पीएनबी बैंक में रिसीव हुआ होगा तो यहाँ पे पीएनबी बैंक आपको देखने को मिलेगा। या तो आप किसी को भेजे हैं पैसा, जैसे कि चलिए मैं भेजने का भी बता देता हूँ। अगर आप पैसा किसी को भेजे हैं तो आपको भेजने का भी दिखा देता हूँ कैसा भेजेंगे और किस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे हाँ, ये पैड का ऑप्शन दिख रहा है। अब देखिए ये मैंने पैसा भेजा है किसी को, तो यहाँ पे भी आपको इस तरीके से दिखेगा। सेम आप किस बैंक अकाउंट में भेजे हैं, उसका ट्रांजैक्शन आईडी क्या है और उसके नीचे ही UTR आईडी दिखेगा। तो इसी तरीके से आप भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आप सभी को इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा और आप विस्तार से समझ गए होंगे कि आप किस तरीके से UTR number निकाल सकते हैं। या आप कोई सा भी बैंक अकाउंट हो ये मैटर नहीं करता है, आप किस यूपीआई आईडी से भेज रहे हैं ये मैटर करता है और आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मतलब दूसरे तरीके से चेक करें तो आप जस्ट उसको बैंक का स्टेटमेंट निकाल के भी दे सकते हैं, तो उससे भी क्लेरिफिकेशन आपको हो जाएगा। लेकिन आपको ट्रांजैक्शन आईडी, UTR आईडी जल्दी चाहिए तो आप उस यूपीआई आईडी से निकाल सकते हैं बहुत ही ईजी तरीके से। आई होप कि आप सभी को ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए आज की इस वीडियो बस यहीं तक, हम फिर से मिलेंगे आप सभी के साथ नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग फीचर के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।